नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ऑल एग्जाम गाइड गुरु पर। दोस्तों आप देख रहे हैं फ्री प्रैक्टिस सेट पेपर, यह History का क्वेश्चन सेट पेपर है। एग्जाम में पूछे हुए प्रश्न हैं ये, इनको याद कर लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपके लिए पीडीएफ भी दे दे रहा हूँ, लिंक पर क्लिक करके पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने, क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है, भारत का बादशाह उस समय कौन था जब ब्रिटेन में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी? तो ये कार्यकाल था अकबर का। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर अकबर का ये समय था। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है कि समाजवादी नेता ने जेल से भागकर भारत छोड़ो आंदोलन में हिस्सा लिया था। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो समाजवादी नेता जिसने भारत छोड़ो आंदोलन में जेल से भाग करके हिस्सा लिया था उनका नाम है Ram Manohar Lohia. Option number A यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, निम्न में से किस गवर्नर जनरल को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता चार्ल्स मैटकॉफ को कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। चार्ल्स मैटकॉफ प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। सर चार्ल्स मैटकॉफ भारतीय प्रेस के मुक्तिदाता कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ढाका में स्थित एहसान मंजिल पैलेस किस कारण से प्रसिद्ध है? ढाका में जो एहसान मंजिल पैलेस है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ढाका में जो एहसान मंजिल पैलेस है मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी, इसीलिए वो फेमस है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर क्वेश्चन है, स्वतंत्रता से पहले भारत के किस राज्य में प्राथमिक शिक्षा अनिवार्य थी? स्वतंत्रता से पहले भारत के किस राज्य में प्राथमिक शिक्षा अनिवार्य थी? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो स्वतंत्रता से पहले भारत के राज्य बड़ौदा में ऑप्शन नंबर प्राथमिक शिक्षा अनिवार्य थी। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बड़ौदा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, नियमित मुद्रा जारी करने वाला और दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित करने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? नियमित मुद्रा जारी करने वाला और दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित करने वाला दिल्ली का पहला सुल्तान कौन था? तो ये था इल्तुतमिश। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, इल्तुतमिश राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस राजपूत राजा ने मोहम्मद गौरी को पहली बार हराया था? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो निम्नलिखित में से राजपूत राजा ने मोहम्मद गौरी को पहली बार हराया, उसका नाम था भीम द्वितीय। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है भीम द्वितीय ने मोहम्मद गौरी को पहली बार हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, निम्नलिखित में से सिंधु घाटी का बंदरगाह का नाम क्या था? सिंधु घाटी का बंदरगाह का नाम क्या था? सही उत्तर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। तो सिंधु घाटी का बंदरगाह का नाम लोथल था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। लोथल प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, निम्न में से मगध के किस राजा ने राज्य के लालच में अपने पिता की मृत्यु कर दी थी?
मगध के किस राजा ने राज्य की लालच में अपने पिता की मृत्यु कर दी थी? तो राइट आंसर हो जाएगा अजात शत्रु इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। मगध का राजा जिसने राज्य के लालच में अपने पिता की मृत्यु कर दी थी, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्न में से किसने महा सत्याग्रह का नेतृत्व किया था? महाद सत्याग्रह का नेतृत्व इनमें से किसने किया था? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? तो महाद सत्याग्रह का नेतृत्व भीमराव अंबेडकर ने किया था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। भीमराव अंबेडकर प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी का अंतिम गवर्नर जनरल और क्राउन के अधीन पहला वायसराय कौन था? ईस्ट इंडिया कंपनी का अंतिम गवर्नर जनरल और क्राउन के अधीन पहला वायसराय कौन था? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो ईस्ट इंडिया कंपनी का अंतिम गवर्नर जनरल और क्राउन के अधीन पहला वायसराय लॉर्ड कैनिन था। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। लॉर्ड कैनिन प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग का मुख्यालय भारत के किस राज्य में स्थित है? इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग का मुख्यालय भारत के किस राज्य में है? तो राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु राज्य में है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग का मुख्यालय भारत के राज्य तमिलनाडु में है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जनगण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में किस वर्ष स्वीकृत किया गया था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो जनगण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में 1950 में स्वीकृत किया गया था। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। 1950 राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर क्वेश्चन है। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग 23 मार्च 1940 को किस स्थान पर पाकिस्तान प्रस्ताव पारित किया था इसने? ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने 23 मार्च 1940 को किस स्थान पर पाकिस्तान प्रस्ताव पारित किया था? तो लाहौर में पाकिस्तान प्रस्ताव पारित किया था। Right answer option number Lahore प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे सिविल सेवा का जनक कहा जाता है? राइट आंसर क्या है? सिविल सेवा का जनक किसे कहा जाता है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? तो सिविल सेवा का जनक Lord Cornwallis, option number C यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। सिविल सेवा का जनक लॉर्ड कॉर्नवॉलिस को कहते हैं, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव और जयगोपाल किस षड्यंत्र में शामिल थे? क्या उत्तर हो जाएगा? भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव और जयगोपाल किस षड्यंत्र में शामिल थे? तो राइट आंसर हो जाएगा ये सभी जो हैं लाहौर षड्यंत्र में शामिल थे। ऑप्शन नंबर लाहौर षड्यंत्र सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राएं चलाने का श्रेय किसे प्राप्त है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो भारत में सबसे पहले स्वर्ण मुद्राएं चलाई किसने थी? तो हिंद यूनानी शासक अपने साथ लेकर आए थे और राइट आंसर हिंद यूनानी शासकों ने सबसे पहले भारत में स्वर्ण मुद्राएं चलाई थी। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, भारत के राष्ट्रगान का शीर्षक क्या था? क्या उत्तर हो जाएगा?
भारत के राष्ट्रगान का शीर्षक क्या था? तो राइट आंसर हो जाएगा भारत भाग्य विधाता। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा भारत के राष्ट्रगान का शीर्षक भारत भाग्य विधाता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने बांटो और छोड़ो का नारा दिया था? मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने बांटो और छोड़ो का नारा दिया था? राइट आंसर कराची अधिवेशन 1943 में मुस्लिम लीग के इस अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने बांटो और छोड़ो का नारा दिया था। राइट आंसर कराची अधिवेशन 1943, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। तैतालीस, फोर्टी थ्री, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस आंदोलन की शुरुआत नमक कानून को तोड़ने से हुई थी? नमक कानून को तोड़ने से इनमें से कौन से आंदोलन की शुरुआत हुई थी? राइट आंसर क्या है? तो नमक कानून को तोड़ने से शुरुआत हुई थी सविनय अवज्ञा आंदोलन की। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम और शस्त्र अधिनियम किस वायसराय के द्वारा पारित किया गया? वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम और शस्त्र अधिनियम किस वायसराय के द्वारा पारित किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड लिटन के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम और शस्त्र अधिनियम जो है लॉर्ड लिटन के द्वारा पारित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? राइट आंसर क्या है? कौन सा गवर्नर जनरल भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहलाता है? तो right answer sir Charles Metcalfe को ऑप्शन नंबर बी भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। समुद्री व्यापार के संदर्भ में करताज व्यवस्था का उपयोग किसके द्वारा किया जाता था? समुद्री व्यापार के संदर्भ में करताज व्यवस्था का उपयोग किसके द्वारा किया जाता था? तो राइट आंसर है पुर्तगाली के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। समुद्री व्यापार के संदर्भ में करताज व्यवस्था का उपयोग पुर्तगालियों के द्वारा किया जाता था, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत देश का नेपोलियन किसे कहा जाता है? भारत देश का नेपोलियन किसे कहा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो समुद्रगुप्त, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। भारत देश का नेपोलियन जो है समुद्रगुप्त को कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, बिंदुसार के शासन के दौरान अशांति कहां पर हुई थी? बिंदुसार के शासन के दौरान अशांति कहां पर हुई थी? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो तक्षशिला में हुई थी। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। बिंदुसार के शासन के दौरान अशांति जो है तक्षशिला में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत सरकार अधिनियम 1935 के आधार पर भारत में प्रांतीय चुनाव कब संपन्न हुए थे? भारत सरकार अधिनियम 1935 के आधार पर भारत में प्रांतीय चुनाव कब संपन्न हुए थे? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के आधार पर भारत में प्रांतीय चुनाव 1937 में संपन्न हुए थे। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा 1937। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
भारत सरकार अधिनियम 1919 को किस रूप में जाना जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत सरकार अधिनियम 1919 को किस रूप में जाना जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड सुधार के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड सुधार के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध इनमें से किसने किया था? सही उत्तर क्या है? अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध जो है किसने किया था? तो मराठाओं ने अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध किया था। सही उत्तर हो जाएगा मराठा प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत की कोकिला किसे कहा जाता है? तो भारत की कोकिला सरोजनी नायडू जी को कहते हैं। राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागरिकों के मूल कर्तव्यों की सिफारिश किसने की थी? तो नागरिकों के मूल कर्तव्यों की सिफारिश स्वर्ण सिंह समिति ने की थी। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है स्वर्ण सिंह समिति। तो दोस्तों ये था आपका 30 क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट पेपर। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ दे दे रहा हूं, डाउनलोड कर लीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए, ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए और वीडियो लाइक ज़रूर करिएगा। रोज़ सुबह आठ बजे से मैं लाइव gk पढ़ाता हूं फ्री, तो आप रोज़ मुझसे लाइव पढ़ने के लिए भी जुड़ सकते हैं। कैसे लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा। अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।